Corona virus महामारी जहां पूरी दुनिया में लोगों की मौत का कारण बन रही है, दिन ब दिन मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है, तो दूसरी तरफ नजर नौकरियों पर डाली जाए तो यहां भी गहरा संकट मंडरा रहा है। संयुक्त राष्ट्र की श्रम इकाई अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की माने तो दुनिया में 30 करोड़ से ज्यादा लोग अपनी नौकरियों से हाथ धो सकते हैं। संगठन ने कोरोना के कारण जाने वाली नौकरियों का पूर्वानुमान एक बार फिर से बढ़ाया है। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन के अनुसार दुनिया भर में अप्रैल से जून के दौरान सिर्फ तीन महीने में ही करीब तीस दशमलव पाँच करोड़ लोगों की पूर्णकालिक नौकरियां खत्म हो सकती है। संगठन ने कहा कि महामारी पर काबू पाने के लिए दुनिया भर में लॉकडाउन के बढ़ाए जाने से उसे अनुमान में संशोधन करना पड़ा। संगठन ने कहा कि इस महामारी के कारण अनौपचारिक क्षेत्र के एक दशमलव छह अरब कामगारों के जीवन यापन का खतरा उत्पन्न हो चुका है, क्योंकि महामारी के कारण उनकी रोजी रोटी के साधन बंद हो चुके हैं। ये पूरी दुनिया के तीन दशमलव तीन अरब कार्यबल का आधा है। Centre for monitoring Indian economy C M I E का कहना है कि दुनिया भर में बेरोजगारी दर मार्च महीने के मध्य के आठ दशमलव चार फीसदी से बढ़कर तेईस फीसदी हो गई है। वहीं सी एम आई ई के आंकड़ों के अनुसार शहरी क्षेत्रों में पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को आठ दशमलव इक्कीस फीसदी बेरोजगारी दर थी। ये बाईस मार्च दो हज़ार बीस को आठ दशमलव छाछठ फीसदी पर आई। उनतीस मार्च दो हज़ार बीस को ये तीस दशमलव शून्य एक फीसदी पर जा पहुंची और फिर पाँच अप्रैल दो हज़ार बीस के आंकड़ों के अनुसार ये तीस दशमलव तिरानवे फीसदी पर आ गई है। भारत में कोरोना महामारी और लॉकडाउन की वजह से बेरोजगारी दर बढ़कर तेईस दशमलव चार फीसदी पर पहुंच गई है। सी एम आई ई की रिपोर्ट के अनुसार लॉकडाउन से भारत की शहरी बेरोजगारी दर तीस दशमलव नौ फीसदी तक बढ़ सकती है। हालांकि कुल बेरोजगारी तेईस दशमलव चार फीसदी तक बढ़ने का अनुमान है। जनवरी दो हज़ार बीस से गिरावट खासतौर पर देखी गई। ऐसा लगता है कि पिछले दो वर्षों से स्थिर रहने के लिए संघर्ष करने के बाद मार्च में इसमें तेजी से गिरावट आई। अब ये औंधे मुंह गिर गया है। भारत के पूर्व मुख्य सांख्यिकीविद प्रणब सेन की माने तो लॉकडाउन के केवल दो हफ्तों में लगभग पाँच करोड़ लोगों ने नौकरी खो दी है। चूंकि कुछ को अभी के लिए घर भेजा गया है, इसलिए बेरोजगारी का वास्तविक दायरा और भी बढ़ सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.